सुपर एट सीरिल अनुपमा में भोले भाली अनुपमा अपने अनुच पर इतना हटूट विश्वास करती है कि उनसे अलग होने से भी टरती है क्योंकि अनुच अपनी अनुपमा से कभी कुछ नहीं चुपाते हैं और अनुपमा की जिंदगी में वो आशा की किरन बन कर जिनसे अनुपमा ने हसना खेलना वोलना और खुश रहना सीखा है जिसके चलते इनके बीच पेशमार प्यार और भरोसे का रिष्टा हमें देखने को मिल रहा है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अनुच की एक सच्चाई को जानकर अब अनुच के पैरतले जमीन खिस अपने वाली हैं क्योंकि अनुच ने अपने एक मकसद को पूरा करने के लिए अनुपमा से दूसरी शादी रचाई तो आखिर ऐसी कौन सी सच्चाई है जो अनुच ने अनुच अपना पूरा करना चाहते थे आज हम आपको इसी के बारे में बताएंगे पर उससे पहले आ अपनी जगा बना कर उन्होंने इन से साथ फेरे भी ली इसलिए इनके बीच बेशमार प्यार और भरोसे का रिष्टा कायम होता हूँ नजर आ रहा है क्योंकि ये दोनों का भी एक दूसरे से कोई बात नहीं चुपाते हैं और तो और अनुच अपने दिल की हर बात अनुपमा से चुपाई हैं जिससे जानकर अनुपमा के पैरो तली जमीन खिसकने वाली है और अनुपमा चाकर भी इस सदमे से बाहर नहीं आने वाली है जी हां आने वाले दिनों में अनुपमा अनुच की राहे इतनी असान नहीं होंगी क्योंकि अनुपमा को अनुच से जुड़ा एक सीक्रेट पता चलेगा जिससे जानने के बाद अनुपमा के पैरो तले जमीन खिसक जाएगी। जी हाँ, अनुपमा को अनुपमा के बारे में पता चलेगा कि वो इन्हें प्यार के नाम पर धोका दे रहे हैं। जिस तरह से वनराज ने अनुपमा के भावनाओं के साथ खिलवार किया था, ठिक वैसे ही अनुपमा भी कर रहे हैं। ताकि वो अपनी बेटी अनुपमा को अपने घर अपने साथ ले जा सके। जी हाँ, अपनी बेटी को पाने के लिए अनुपमा को ये भी पता चलेगा कि छोटी अनुपमा की सगी बेटी है और वो उनका ही खून है। पहली पत्नी से अलग होने के बाद अनुच को उनकी बेटी की कस्टडी नहीं मिली थी जिसकी वज़े से उन्होंने अनुपमा का सहारा लिया है ऐसे में आप देखना ये है कि अनुच अनुपमा से इस सच को कब तक चुपाते हैं कल दोस्तों अनुच के बारे में इतना सब को चानने के बाद क्या अनुपमा उन्हें कभी माफ कर पाई की आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही ऐसी लेटेस वीडियो देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें